Transformer एक device है जो आपकी low voltage को high voltage और high voltage को low voltage में convert करता है मालों पीछे से voltage आ रही है 140 volt ठीक और मेरे को machine चलाने के लिए कितने चाहिए 220 तो हमारे हर line में transformer लगा होता है वो transformer क्या कर रहा है पीछे से जो विजली आ रही है 140 पे आ रही है उसको 220 करके हमारे घर में भेजता है और अगर पीछे से 400 volt आ गया तो transformer क्या करता है 400 volt को 220 में करके भेजता है तो transformer एक device है जो low voltage को high voltage और high voltage को low voltage में convert करता है और कभी कभी तो हमें guarantee नहीं होती गर्मियों में सब के AC चल पड़ते हैं तो हमारे AC बहुत fluctuate करते हैं गर्मियों के अंदर बहुत गर्मियों में आपने नोट किया होगा तो हम लोग भी stabilizer लगवाते हैं यह चोटा transformer है यह क्या करता है 160 volt भी अगर घर पे आ गई तो 220 करतेगा और अगर 240 आ गई फिसे 200 यह चोटा transformer है और जिन्हों के घरों में तो बिल्कुल ही low voltage है आप नहीं गाओं में जाओ तो बहुत यह चलते हैं तो कुछ लोग तो अपना ही एक छोटा transformer घर के बाहर लगा लेते हैं कैसे बनते हैं बताता हूं तो वो छोटा transformer लगा लेते हैं जो 80 volt को भी 220 volt में convert करता है वहां भी AC चलते हैं जा गवर्मेंट का infrastructure नहीं पहुंच पाया तो low से high high से low voltage कर पाएगा तो transformer एक device है जो कि use for changing AC voltage अब एक student आया वो केता है तो बढ़िया ही हो गया सर मैंने का कैसे कैसे देखो जी बच 20 रुपे का एक cell लेके आया मैंने का अच्छा के बारा बोल्ट लिखा है अब आप एक काम करो एक transformer बना के दिखाओ इसको 202 को दो मैं का वाह यह सही है पांच वोल्ट की बैटरी इनवर्टर नि लगाऊंगा करता है घर में बस यह 20 रुपे से काम चलाऊंगा और मैं 220 बना दूंगा भाई यह DC पे काम नहीं करता transformer DC करंट को कुछ नहीं कर पाएगा काम ही नहीं करता यह alternating changing करंट पर काम करता है यह DC काम नहीं करता अब्जेक्टिव आएगा आपके बोर्ड में कि transformer DC पर काम करता है कि AC पर AC पर alternating current पर काम करता है जो change होते हैं क्लीर है यहां तक दूसरा transformer विच इंक्रीजीज एसी वोल्टेज यो अप करता है वोल्टेज को वो step अप है और जो डाउन करता है वो step डाउन ट्रांस्फोर्मर है तो transformer का principle लिखने है it works on the principle of mutual induction that is whenever amount of magnetic flux linked with the coil changes EMF is induced in the neighboring coil यह लिख देने आपने फिर आपने construction की बात करनी है डाइगरम बनाना है इस डाइगरम में ऐसा लिख लो transformer में जो यह primary section है left वाला जहां से पीछे से बिजली आ रही है वो primary ऐसे current को घुमाया जाता है goal और यह secondary section है हमारे घर कर यह हमारा घर है जहां पर load resistance है output resistance को load resistance भी बोलते हैं हमारे घरों का बल या AC चल रहा है तो यहां से पीछे से आ रही है बिजली transformer से मारे घर तक आ रही है जब पीछे से बिजली आती है इस section को क्या बोलते है प्राइमरी तो लिखो इसके उपर डाइगराम के उपर primary और यह क्या है secondary लिखो डाइगराम में primary secondary फिर इसमें ऐसा लिखो number of turns primary में NP है और secondary में NS है तो यहां पर N, NP, NS लिखने, N1, N2 नहीं लिखना, NP, NS लिखने और voltage में लिखने, EP and ES, EP and ES, that is voltage in primary and secondary, तो यह प्लीज डाइगराम पर mention कर ले, ठीक है अंतर? प्राइमरी, प्राइमरी का मतलब left section है, इसमें number of turns in primary, number of turn का मतलब है, ऐसे 2 turn है, 4 turn है, 6 turn है, 20 turn है, गोल घुमाते हैं turns को, तो यहां number of turns जादा है, यहां कम है, उपर नीजे भी हो सकते हैं, तो number of turns है, voltage है, voltage का मतलब induce DMF है, primary और secondary में, लिखने हैं यहां तक, अब एक काम क ने, यह जो इसके अंदर mathematical portion, theory and working है, इसको please cut करतो, काटो, काटो, यह गला type है, जो मैं लिख रहा हूँ, वही लिखना paper में, तो note करें, तो note करें, तो note करें, ठीक है, इसी जगा पर note कर लें, ठीक, तो इसकी working लिखें, working के अंदर mathematical portion लिखने जा रहे हैं, यह देखो क्या, तो पहले आप यह लिखें, NP, NP and NS का मतलः, number of turns in primary and secondary, ठीक, लिखें जाने प्लीज, voltage in primary and secondary, यह लिखें, ठीक है, फिर यह लिखें, E primary is minus number of turns in primary into d5 by dt, equation number one, फिर लिखें, E s is minus N s d5 by dt, equation number two, यह लिखें है, ठीक, तो याद रखना, जब पीछे से flux change होता है, primary का, तो यह जो primary और secondary coil आपको दूर दिखाई दे रहे हैं डाइगराम में, लेकिन यह बहुत pass होते हैं, तो हम यह मानते हैं, कि जितना flux का rate primary में change हुआ, secondary में भी same change हो गया, लेकिन practically ऐसा होता नहीं है, फोटी धूरी होती है, उतना change नहीं हो पाता है, यह एक idle transformer है, 100% efficient है, तो यह मान रहे हैं, कि D5 identity दोनों में same है, तो एक में change हुआ, उसे दूसरे का भी change कर लिया, अब equation number 2 को, equation number 1 से divide कर लेते हैं, तो answer आएगा, ES by EP is NS by NP, यह लोग, तो यह formula लिखें, formula रिश्टों में घर जाके note भी कर लेना इसे, तो यह transformer का formula है, कि number of turn secondary और primary का ऐसे related है, अब 2 minute के लिए example लिख रहा हूँ, यह लिखने की जूरत नहीं है आपको, example, जैसे primary का मतलब पीछे से, बिजली जो आ रही है, वो 2 volt पे आ रही है, तो ES by primary के अंदर 2 volt, लिखने की जूरती समझने के लिए, number of turn primary में 10 हैं, और मैंने number of turn secondary में घुमा के 10,000 कर दिये, तार घुमाना मेरे हाथ में है, तो आप यह देखें, सिरफ यह कट गया, तो secondary की voltage पता कितनी होगी, 2000 volt, 2 volt, 2000 volt में convert कर दिया, तो सिरफ number of turn को change करके, यह है transformer, सही है, सिरफ number of turn को उपर नीचे करके, आप secondary voltage को कमिया जादा कर सकते हैं, put out इसमें, ठीक समझाने के लिए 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 यहां पे, तो इसमें, इसमें काम करेंगे, इस ratio को लिखते हैं के, इसे लिखते हैं के, के का मतलब होता है, transformation ratio, transformation ratio, तो if k is greater than 1, तो therefore ns is greater than np, therefore es greater than ep, इस transformer को बोलते हैं, step up transformer, step up transformer, फीक है, तो transformation ratio को greater than 1 है, तो secondary की वोल्टेज प्राइमरी से बड़ी हो जाएगी, तो यह step up transformer है, यह low voltage, वो high voltage में convert करता है, if k की value less than 1, तो number of turns secondary में less than primary, तो इसका मतलब es less than ep, b, इसका मतलब यह step down transformer, ठीक है आता, तो step up, step down transformer, कोड़ आउट इसमें, यह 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 दो लिखना है, पेपर में, ठीक है आता, इसके बाद आपने यह दिखने है, step up, step down के बाद, यहां के कर लो, ठीक है, ठीक, तो इसके बाद आपने ही यह लिखना है, कि अगर transformer, if efficiency of transformer is 100%, तो input power is equal to output power, तो यानि कि, e, p, i, p, e, s, i, s, voltage into current power होती है, तो input, input का मतलब primary, output का मतलब secondary, input, output power same होती है, primary, secondary की power save है, energy loss नहीं है, 100% efficient है, वैसे यह transformer आज तक बने नहीं है, किताबों में तो है, तो इसके अंदर, e, s, by, e, p, is, i, p, by, i, s, यह formula आएगा, लेकिन यह तब ही लगाना है, जब transformer 100% efficient है, पहले वाला formula जुमर जी लगाओ, इससे पहले जो page पे लिखा था, लेकिन यह current वाला formula तब लगेगा, जब power दोनों की equal है, और 100% efficient है, अब मुझे पता है, e, s, by, e, p, तब formula अभी क्या किया था, n, s, by, n, p, और इसकी ratio क्या है, ip, by, i, s, yellow, तो यह आपस में connected, लेकिन यह formula सिर्फ और सिर्फ कभी लगेगा, जब transformer 100% efficient है, ठीक है, और अगर transformer efficient नहीं है, तो efficiency का formula, output power divided by input power into 100, efficiency output power, secondary को output बोलते हैं, primary को input बोलते हैं, फिर उस case में यह formula लगा के answer आएगा, यहां तक transformer लिख के आने आपने,